नमस्कार रुड़की वासियों, आप देख रहे हैं Roorkee Hub और आज आपको लग ही रहा है कि रुड़की में कितनी राजनीतिक हलचल मची हुई है, राजनीतिक गर्मी हुई हुई है। वजह है नगर निगम रुड़की। नगर निगम रुड़की क्यों है? नगर के महापौर गौरव गोयल का कोई ऑडियो वायरल होता है जिसमें वह रिश्वत मांगते हैं पच्चीस लाख रुपए की। फोरेंसिक लैब में उनकी आवाज़ का सैंपल जाता है, रिपोर्ट आती है कि आवाज़ मैच हो गई। आवाज़ जैसी मैच होती है तो नगर निगम के कुछ पार्षद आज नगर निगम में हंगामा करते हैं। मेयर गौरव गोयल की मूर्ति पर जो पेंटिंग बनी हुई है उस पर इंक लगाते हैं, काली पोतते हैं, मेयर मुर्दाबाद के नारे लगाते हैं, गली गली में शोर है, मेयर चोर है, ऐसे नारे लगा देते हैं। इसी विषय पर आज हम बहस करेंगे। हमारे साथ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता आशीष सैनी जी हैं, पूर्व में जो समाजवादी पार्टी से विधायक का चुनाव लड़ चुके हैं, ऐसे हमारे भाई राजा त्यागी हैं। तो आशीष सैनी जी, क्या हो रहा है रुड़की में? नगर निगम कोई मच्छी बाजार बताता है, कोई सब्जी मंडी बताता है, कब तक ऐसे चलेगा?
देखिए, रुड़की नगर निगम की स्थिति तो भ्रष्टाचार की ही है और उसमें भ्रष्टाचार की सीमा इतनी बढ़ चुकी है कि वहाँ भ्रष्टाचार जैसा शब्द अब छोटा पड़ने लगा है। और भ्रष्टाचार के साथ साथ जो बेशर्मी अब वर्तमान में दिखाई देने लगी है कि आप एक भ्रष्टाचार की बात करेंगे तो उसी भ्रष्टाचार की जब तह में घुसने की कोशिश करेंगे तो वो देखते हैं कि ये मेरा भ्रष्टाचार है या तेरा भ्रष्टाचार है। तो वर्तमान में जो जो आज की जो घटना है, अगर इसको थोड़ा सा एक कदम पीछे हम ले जाएँगे तो हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि किस मामले में भ्रष्टाचार हुआ है। यह मामला क्या है कि बीटीगंज के एक भवन है, उसकी लीज अवधि बढ़ाने की है।
ठीक है,
पहले वो रिश्वत का थैला एक जगह पे रखा गया, उसकी ऑडियो बनी, वीडियो बनी, जो भी बना होगा उसकी जांच सरकार कर रही है।
हाँ
कई साल, कई लंबा समय हो चुका, अभी तक जांच नहीं हुई है।
ठीक है।
और अब वो थैला दूसरे जगह चला गया। आप आप मैं बता रहा हूँ, दूसरी जगह वो एक जगह जहाँ पर गया है, मैं आप, अपनी वक्तव्य में उस बात का उल्लेख जरूर करूँगा।
दूसरी जगह मतलब क्या, खुल के बताए।
अब वो दूसरी जगह गया तो दूसरे ग्रुप के जो लोग हैं अब वो उस मामले को उठाने लगे हैं। नगर निगम की कार्यवाही में अगर आप देखेंगे, सबसे पहले उस लीज को बढ़ाए जाने का प्रस्ताव एक ग्रुप की तरफ से आया।
ग्रुप मतलब दूसरी पार्टी गया है, अपोजिशन, मतलब पार्टी एक ही है भाजपा।
पार्षदों के जो नहीं नहीं पार्षदों के जो ग्रुप बने हुए हैं आपस में, हाँ, जो पार्षद जो वो वहाँ पर लड़ते हैं, हम लोग देखते हैं उनको वहाँ लड़ते हुए, पहले एक ग्रुप के पास आया तो दूसरे ग्रुप ने उस लीज को होने नहीं दिया, तो वो रिश्वत का थैला वापस करना पड़ा।
अच्छा,
अब वो रिश्वत का थैला दूसरे पास चला गया, जो विधायक समर्थक लोग हैं, मैं साफ बोल रहा हूँ। अब उन लोगों ने क्या, हाँ नगर विधायक की बात कर रहा हूँ, तो अब उनके पास जब वो थैला गया तो उन्होंने अब उस प्रस्ताव को पास कराने के लिए अड़े हुए हैं।
विधायक, नगर विधायक। अच्छा,
यानी एक भ्रष्टाचार जिसको करने का प्रयास दोनों ही ग्रुपों ने अपने अपने समय पर और अपनी अपनी इच्छा से किया है।
मतलब ये मामला मेयर वर्सेस विधायक का है, सीधा सीधा ये कहना चाह रहे हैं आप।
बिल्कुल, मैं मेयर वर्सेस विधायक का नहीं है, क्योंकि भ्रष्टाचार के किसी मामले में न तो मेयर ने कभी विधायक के खिलाफ आवाज़ उठाई, न ही विधायक ने कभी मेयर के खिलाफ उठाई है।
और
भ्रष्टाचार के मामले में मेयर और विधायक से लेकर राज्य के मुख्यमंत्री सभी लोग एक साथ सहमत हैं, मिले हुए हैं।
कैसे कैसे?
लेकिन लेकिन सब एक साथ है, कोई मैं बता आप आप एक पैरामीटर पर अगर चयन कर लेंगे, मैं नगर निगम रुड़की में जो जो भी निर्माण कार्य हुए हैं, अभी एक मामला आया जिसमें चौंसठ फाइलें वो गायब हो गई।
आरोप लगाना तो आसान है, कैसे? कौन से विभाग का है?
हाँ, चौंसठ फाइलें गायब किया उसमें एक एक पेज गायब हो गया।
विभाग बताइए कौन नगर निगम।
नगर निगम सर, हाँ, नगर निगम में चौंसठ फाइलों को लेके राज्य नगर निगम के एमएनए ने और एसएनए ने एक लेटर लिखा डीएम को और प्रमुख सचिव को भी कि इन फाइलों पर सिग्नेचर नहीं हुए हैं, जबकि स्वीकृतों के काम भी पूरे हो गए।
कौन से मामले थे मैं?
ये चौंसठ फाइलों के मामले हैं। उस मामले को लेके बाकायदा लेटर लिखा है, मैं आपको दिखा भी दूंगा इसमें ही, वो लेटर लिखा गया। यानी नहीं नहीं देखो, विपक्ष में बता रहा हूँ ना आपको, अभी आप तो विपक्ष की जरूरत नहीं है, वहाँ तो बीजेपी के लोग ही आपस में विपक्ष विपक्ष बने हुए हैं सारे।
विपक्ष विपक्ष कहाँ है? आवाज़ क्यों नहीं उठाई?
बात है कि इस राज्य में मेयर, विधायक और मुख्यमंत्री एक साथ मिले हुए हैं, मैं इस बात के उदाहरण की बात कर रहा हूँ। तो वो जो चौंसठ फाइलें गायब हुई, ना तो कभी विधायक ने एक पत्र लिखा मुख्यमंत्री को कि यहाँ भ्रष्टाचार हो रहा है, और ना ही मेयर ने पत्र लिखा कि आप विधायक भ्रष्टाचार करा रहे हैं। उन दोनों की सहमति है, दोनों एक हैं। किसी को लगता हो कि दोनों अलग हैं तो मुझे लगता कि ये सब झूठ है।
विधायक और मेयर दोनों एक हैं।
बिल्कुल एक है, भ्रष्टाचार के मामले में सब एक है।
राजा त्यागी जी सहमत हैं आप, विधायक और मेयर एक हैं?
मैं तो शुरू से कहता आया, जब चुनाव चल रहे थे, चुनाव से एक डेढ़ महीने पहले तक नगर निगम बहुत अच्छा चला, क्योंकि उस टाइम विधायक जी का नगर निगम में हस्तक्षेप नहीं हुआ। विधायक जी को जनता ने फिर विधायक बनाया और नगर निगम का फिर वही हालत तो स्टार्ट हो गई।
नहीं नहीं, मामला यहाँ पर नगर निगम का चल रहा है, विधायक पर क्यों आ रहे हैं आप दोनों?
नहीं, हम विधायक के ऊपर नहीं जा रहे हैं, विधायक जी खुद अपने ऊपर ला रहे हैं।
पदेन सदस्य
कैसे?
नहीं, अगर जब क्षेत्र के विधायक हैं, नगर निगम जो है रुड़की विधानसभा नगर निगम के विधायक वहाँ प्लेन सदस्य हैं, और विधायक जी के जितने भी वहाँ पार्षद देखे जो ड्रामा करने वाले हैं, वो सारे विधायक जी के इर्द गिर्द घूमने वाले लोग हैं।
कौन से विधायक जी के? पांच विधायक लगते हैं नगर निगम में, चार।
नहीं, पांच विधायक नहीं, और जिनमें विधायक जी के बात कह रहा वो विधायक जी रुड़की विधायक हैं और भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, उनके इर्द गिर्द घूमने वाले ही पार्षद हैं जो ये ड्रामा कर रहे हैं।
कैसे?
आज जो नगर निगम में ड्रामा हुआ, नगर निगम में जनता ने इन्हें चुन के भेजा था विकास के लिए, इन्होंने नगर निगम का एक मदारी वाला तमाशा बना दिया, सर्कस चल रही है वहाँ। जब भी अगर सर्कस देखनी हो, मनोरंजन करना हो तो नगर निगम की बोर्ड बैठक देख लो। आज भी वही हो रहा नगर निगम में।
अक्सर सैनी जी बोर्ड बैठक के लिए पार्षद हंगामा करते हैं कि भाई मेयर साहब बोर्ड बैठक नहीं करवाते हैं। बोर्ड बैठक होते हैं तो वहाँ फिर वही मच्छी बाजार, सब्जी मंडी, विधायकों की लैंग्वेज में अगर मैं कहूँ, कैसे चलेगा?
नहीं, देखिए ये केवल इसलिए है, मैं अपनी पहले वाली लाइन को पूरा करूंगा ज़रूर, कि राज्य के मुख्यमंत्री और मेयर और विधायक भ्रष्टाचार के मामले में सब एक एक साथ हैं, कि उन्होंने एक दूसरे के खिलाफ चिट्ठी नहीं लिखी और मुख्यमंत्री जो है कभी भी इस पर संज्ञान नहीं लेते। मुख्यमंत्री इतने अच्छे हैं कि वो बहुत बढ़िया चौरानवे प्रतिशत वोट लेके जीते हैं अभी ताज़े ताज़े, और वो जगह जगह छापे भी डाल रहे हैं। अब मुझे आश्चर्य है, हालांकि वो मेरे मित्र भी हैं, लेकिन आश्चर्य ये धामी जी, धामी जी, धामी जी तो लेकिन मुझे आश्चर्य ये है कि उन्हें रुड़की नगर निगम की चीज़ें जो हम मुझे तो मालूम है, वो उनके विभाग इतने सारे लोग हैं उनके, उनको क्यों मालूम नहीं है?
मित्र कौन है, विधायक जी या मेयर साहब? अच्छा धामी जी।
मतलब ऐसा कौन सी आंखें बंद करके बैठ गए। दूसरे जो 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 पार्षद और उनकी जो लड़ाइयाँ हैं, वो पार्षद और उनकी लड़ाई केवल एक खोखली लड़ाई है और सच्चाई ये है कि भ्रष्टाचार के मामले पे सब एकमत है और लेकिन किसी और मामले को दिखाने के लिए शहर के लोगों को एक तरह से मैं कहूँगा कि उनको उलझन में रखने के लिए या अंधेरे में रखने के लिए झूठ मूठ के झगड़े दिखा रहे हैं।
भ्रष्टाचार के लिए सब एक है।
भ्रष्टाचार के मामले में सब एक है, तमाम उदाहरण मौजूद है। अगर राज्य का एक अधिकारी, कोई एक अधिकारी ईमानदारी से कहे
कोई एक उदाहरण हमारे रुड़की की जनता को बताएँ कि कोई एक उदाहरण।
नहीं, देखिए रुड़की की जनता ने ही हमें सैकड़ों उदाहरण बता रखे हैं। आप किसी भी वार्ड में जाइए, मैं आपको चलिए आवास विकास से शुरू करता हूँ। आवास विकास परिषद एक सरकार की बनाई हुई एक कॉलोनी है। आवास विकास परिषद की कॉलोनी से रास्ते भी दे दिए गए, प्राइवेट कॉलोनी को पैसे लेकर अंडरग्राउंड नाले बना दिए गए, नाले पूरे अंडरग्राउंड कर दिए गए, मकानों के नीचे से, सड़कों के नीचे से बन रहे हैं, सड़कों पर अवैध कब्जे कर लिए हैं। और पूरे आवास विकास का जो बायलॉज है वो उसमें क्या है कि एक कोई भी मकान बनेगा जो सरकार ने जो बनाया है नक्शा पास करके वो बनाया है, उसमें परिवर्तन करने के लिए संबंधित विभाग से अनुमति लेनी होगी। लेकिन पिछले आठ साल में देखिए ना, भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब से पावर में आई है तब से इन्होंने नगर निगम में वहाँ पर आवास विकास में अवैध निर्माण शुरू कर दिए। अब आप आ जाइए शहर में, शहर में एक व्यक्ति अगर अपनी जमा पूंजी से, अपने मेहनत से, अपने मेहनत की कमाई के पैसे से कोई मकान बनाता है तो आचार्य के अधिकारी रिश्वत लेने के लिए तुरंत बेशर्मों की तरफ पहुँचते हैं। लेकिन विपक्ष में, हाँ मैं विपक्ष बता रहा हूँ कहाँ उतरेगा।
विपक्ष का है? विपक्ष क्यों सड़कों पर नहीं उतरता सर?
विपक्ष को तो उतरने लायक अभी हमारे यहाँ पर छोड़ा ही नहीं गया है, छोड़ा नहीं गया सर, छोड़ा नहीं गया है।
मतलब विपक्ष है ही नहीं, खत्म हो गया
अगर हमें अगर हम अगर हमें 2200 वोट और मिलती तो हम बताते कि विपक्ष कहाँ पर है।
खत्म हो गया है, मान रहे हैं आप? अरे भाई साहब फिर तो आप विधायक थे, फिर विपक्ष कैसे हो जाते हैं आप?
जब तक जब तक हम जब, जब तक कांग्रेस के मेयर यहाँ पर मौजूद रहे यशपाल राणा, तब तक इस एचआरडीए पर अंकुश रहा। उसके बाद तो बेशर्मी की ऐसी पराकाष्ठा। आप मुझे बताइए कि जो ये सिविल लाइन में जो इलीगल बिल्डिंग बनी हुई है मलकपुर चुंगी पर, Vishal mega mart, Vishal mega mart के बगल में सामने वाली चीज़ें और दुनिया भर के कॉम्प्लेक्स बने हैं, पार्किंग किसी में नहीं है, सबकी पार्किंग कब्जा कर ली। अभी नीलम टाकीज पे अवैध निर्माण चल रहा है, मैं खुलेआम कह रहा हूँ अवैध निर्माण है। एचआरडीए ने नजूल की ज़मीन पे झूठ मूठ की एडवाइजरी लाके वहाँ पे एक बिल्डिंग बनवाने की परमिशन दे दी।
आप धरने पर क्यों नहीं बैठते? एसडीएम साहब तो रोज सीज कर रहे हैं जो अवैध बिल्डिंग है।
कोई अधिकारी सीज नहीं कर रहा, बिल्कुल पूरी तरीके से अधिकारी उसके बगल की जगह सीज करने चले गए। मुझे मुझे जानकारी मिली कि एसडीएम अपने अधिकारियों को लेके गए, वहाँ पर सीज करने के लिए गए, और जब सीज करने गए तो एक बिल्डिंग का सेटबैक तो देख रहे हैं, वहीं कोने पे विधायक की बिल्डिंग बन रही है, उसका सेटबैक नहीं दिखाई दे रहा।
विधायक जी की बिल्डिंग कौन सी बन रही है सर, खुल के बताएँ आप।
नहीं नहीं, जो नीलम टाकीज वाली दुकानें हैं वो विधायक जी ने खरीद ली, उसका एग्रीमेंट अभी यशपाल राणा जी ने खुले प्रेस प्रेस वार्ता करके सबको सामने दिखाया भी है। लेकिन क्या ना कि आप कितने फैक्ट, कितने आंदोलन, कितनी चिट्ठियां लिखेंगे जब राज्य के मुख्यमंत्री और राज्य के मेयर, पार्षद और ये सब लोग भ्रष्टाचार को लेकर एकजुट हैं, तो आज संघर्ष करने की आवश्यकता है बहुत बड़ी। हम लोग उस संघर्ष को कर रहे हैं, ऐसा नहीं है आप कह रहे हैं विपक्ष नहीं है, लेकिन हमारे संघर्ष की आवाज़ इतनी आगे नहीं पहुंच पा रही है।
जी ठीक है, ठीक है सैनी जी, सैनी जी, नीलम टाकीज वाले प्रकरण पर ही आ जाएं। राजा त्यागी जी, आपने उस पर विरोध भी किया था, काफ़ी वहाँ पर हंगामा भी किया था, कहाँ गायब हो गए सर आप अब?
नहीं, हम जब किसी प्रॉपर्टी को हम लोगों ने जितने भी रुड़की में दल थे सब लोगों ने मिलके, खाली मेरी अकेले की मेहनत नहीं थी, सभी दलों ने मिलके उसमें सिविल लाइन कोतवाली के अधिकारियों का भी हमें साथ मिला, अच्छा सहयोग करा, वो प्रॉपर्टी सीज हुई।
हम्म।
चुनाव आ गए, सब लोग चुनाव में लग गए, वहाँ बिल्डिंग पे बिल्डिंग बन गई, सीज हुई हुई बिल्डिंग को कब इन्होंने रिलीज कर दिया, कब उसका नक्शा पास हो गया। मैंने खुद एच आर डी ए से दो बार सूचना के अधिकार में मांगा, अब तक कोई जवाब नहीं है।
उसके बाद कहाँ थे? अगर बन गई तो उसके बाद विरोध क्यों नहीं है? आशीष सैनी जी, आप भी सिविल लाइन कोतवाली में Roorkee Hub पे आपने बाइट दी थी, आपने प्रदर्शन किया था, आपने ज्ञापन दिया था, राजा त्यागी जी भी मौजूद थे। बिल्डिंग अगर बन गई है तो उसके बाद आप लोग क्यों नहीं कुछ कह रहे हैं, क्यों नहीं आप अपोजिशन का रोल निभा रहे हैं?
देखिए, हम अपोजिशन करने के लिए हम अब कोर्ट जा रहे हैं, हमारे पास इसके अलावा कोई रास्ता नहीं बचा है। हम भी जानते हैं कि धरना प्रदर्शन सांकेतिक होते हैं और ये सांकेतिक में हम सोचते हैं कि नहीं नहीं, मैं एसडीएम को आप ज्ञापन की बात कर रहे हैं, मैं चिट्ठियों का ढेर लगा चुका हूँ, वहाँ एक एक कागज़ एक एक फैक्ट लगा चुका हूँ।
आप एसडीएम को ज्ञापन दे सकते हैं सर।
लेकिन अगर शासन को ऊपर से ही अगर ऑर्डर होगा कि आपको भाजपा के भ्रष्टाचार पर कोई कार्रवाई नहीं करनी है तो कौन करे कार्रवाई करेगा? मुझे मुझे लगता है कि चिट्ठियाँ लिखने के बाद अगर एक ईमानदार अधिकारी, मैं कह रहा हूँ कि एक ईमानदार अगर अधिकारी उत्तराखंड राज्य के मुख्यमंत्री अगर मेरी आवाज़ आपके माध्यम से सुन रहे हो तो एक ईमानदार अधिकारी दे और इस भ्रष्टाचार पर कार्रवाई करने की बात करें तो मैं गारंटी देकर कहता हूं कि निश्चित रूप से कम से कम सौ मुकदमे हरिद्वार ये जो हमारे रुड़की के विधायक इनके ऊपर होंगे, ईमानदारी से होंगे विधायक।
सैनी जी, बात चल रही है नगर निगम की, लेकिन बार बार आप दोनों विधायक के ऊपर आ रहे हैं।
नहीं नगर नहीं नगर निगम पे मैं इसलिए आ रहा हूँ।
भाई बात हम करना चाह रहे हैं नगर निगम के भ्रष्टाचार की, बार बार मामले में विधायक विधायक विधायक, ऐसा क्यों हो रहा है? क्या विधायक आपके विरोधी हैं?
देखिए, नगर निगम एक एजेंसी है जिसके मेयर भाजपा के हैं, उसमें भाजपा विधायक पदेन सदस्य हैं। अगर नगर निगम के मेयर भ्रष्टाचार कर रहे हैं तो भारतीय जनता पार्टी के विधायक एक छोटी सी चिट्ठी अपने माननीय मुख्यमंत्री को लिखें, इनकी सारी ग्रांट बंद कर दें, सस्पेंड कर दें और मेयर को अपने घर बिठा सकते हैं। लेकिन नहीं करेंगे कभी भी, क्योंकि इनकी तो एक फाइल खुली है अभी गौरव गोयल की तो।
क्यों नहीं करेंगे?
चोर चोर मौसेरी भाई है ना।
लेकिन लेकिन अभी आप अगर नगर विधायक की देखें तो नगर विधायक की सैकड़ों फाइलें अभी दूसरे मेयर के कब्जे में होंगी, क्योंकि सबने एक सब एक दूसरे के सुख दुख को दबाने की कोशिश कर रहे हैं।
मतलब मतलब एक दूसरे के पास वो कहते हैं ना, गर्दन, वो तोते की गर्दन में होता है, वही फंसा हुआ है मामला।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल, दोनों की जान एक दूसरे के हाथ में फंसी हुई है और और इसको संरक्षण देने का काम, देखिए हो सकता है कि दोनों लोग आपस में मिल जाएं, लेकिन मैं मान सकता था कि ऐसा होगा तो, लेकिन हमारे राज्य के मुख्यमंत्री कार्रवाई करेंगे।
जी। अच्छा, शहर के विकास की अगर हम बात करें, लगभग ढाई साल हो गए नगर निगम चलते हुए, नगर निगम का बोर्ड चलते हुए, क्या लग रहा है कि नगर में कार्य हुआ है या नहीं हुआ है, या इस कार्य से आप संतुष्ट नहीं है, क्या कहना चाहेंगे?
नहीं नहीं, शहर में देखो बहुत अच्छे विकास कार्य बहुत बड़े तरीके से हो रहे हैं।
कैसे?
विधायक ने हमारे माननीय विधायक ने और हमारे माननीय मेयर जो भी होंगे या भाजपा के लोगों ने जितने अवैध निर्माण किए हैं उससे शहर निश्चित रूप से सुंदरता की ओर बढ़ रहा है और उससे और लोगों को भी अवैध निर्माण करने का मौका मिल रहा है। अवैध निर्माण, अवैध अतिक्रमण और नालों पर अतिक्रमण और जल भराव, ये शहर की अब सुंदरता का प्रमाण बन चुके हैं। यदि किसी घर पे पानी नहीं भरता है घर के बाहर तो उसे लगता है कि वो पिछड़ पिछड़ गया है, तो अगली बार भाजपा के लोग वहाँ भी नाले पे कब्जा कर लेंगे और वहाँ ही पानी भरेगा, तो उनको भी अग्रणी होने का मौका मिलेगा। तो आप भ्रष्टाचार
आप मेरे पीछे जो विजुअल चल रहे हैं, आप देख रहे हैं कि पार्षद कैसे शाही पोत रहे हैं मेयर पर, कैसे नारेबाजी कर रहे हैं। मैं आपको बीच बीच में सुना भी रहा हूँ कि क्या पार्षद कर रहे हैं। त्यागी जी, सहमत है पार्षदों की इन बातों से?
देखिए, पहले तो मैं पार्षदों की मैं किसी भी बात से सहमत नहीं हूँ, क्योंकि महापौर को भी जनता ने चुना था।
हम्म।
जब अगर वो भ्रष्टाचार में लिप्त है मेयर साहब, तो उन्हें भी अब वही चीज़ है ना, जिस व्यक्ति
पार्षद भी तो जनता चुन के आई है।
हटा दें वो
को ही जनता ने चुना, आपने उसके साथ आज जो व्यवहार करा, कालक पोती, आने वाले दौर में जब ये फिर क्षेत्र में जाएँगे, इन लोगों को जनता के दिए हुए मत का सम्मान नहीं करना।
हम्म। हम्म। नहीं, वो तो यार, वो तो अपनी मांग उठा रहे हैं कि भाई मेयर साहब इस्तीफा दो।
नहीं, आप मेरी एक बात को समझिए, नहीं किससे, नहीं किस किससे मांग कर रहे हैं?
उन्हें लग रहा है कि मेयर भ्रष्टाचारी है।
मुख्यमंत्री से कब क्यों नहीं मांग करी इन्होंने? मुझे आप एक एक मान मैं सम्मान करता हूँ हर पद का।
नहीं नहीं, पार्षदों ने पार्षदों ने आज कहा है कि या तो मेयर साहब इस्तीफा नहीं तो हम सामूहिक इस्तीफा देंगे देंगे हम देहरादून जाएँगे, संगठन मंत्री से शिकायत करेंगे।
नहीं नहीं मैं सर सर मैं यही कह रहा हूँ कि मैं कह रहा हूँ किसी माननीय पार्षद को, किसी माननीय विधायक को, किसी माननीय मुख्यमंत्री को इस्तीफा देने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम केवल ये चाहते हैं कि यहाँ का प्रशासन, यहाँ का शासन, मुख्यमंत्री, सरकार, कोई भी एक व्यक्ति, मैं कह रहा हूँ भारतीय जनता पार्टी का एक कार्यकर्ता एक पत्र लिखे माननीय मुख्यमंत्री को कि भ्रष्टाचार पर जांच की जाए। जांच में हम हर तरह का सहयोग करेंगे और जो भी व्यक्ति राज हमारे शहर का होगा सहयोग करेगा और जो दोषी हो उस पर कार्रवाई की जाए। आप बताइए कि क्या जो आप अगर नक्शा पास कराने जाते हैं, देखिए लड़ाई ना ये केवल मेयर के ऊपर काली फोटो के ऊपर काली पोतने की नहीं है, लड़ाई भ्रष्टाचार को संरक्षण करने की है। पार्षदों के ग्रुप्स बने हुए हैं, सबको मालूम है। हर बार जब भी हम न्यूज़ देखते हैं, हमें मुझे हमें तो नाम भी याद हो गई कौन किस ग्रुप का है। कई बार तो हम भूल भी जाते हैं कि नहीं नहीं, कई बार क्या होता है हम भूल जाते हैं कौन किसके ग्रुप का चल रहा है, और वो बदलते रहते हैं आपस में कि किसका भ्रष्टाचार कहाँ चलेगा।
कुछ नाम बताएँगे ग्रुपों के,
लेकिन मैं मैं सभी पार्षदों से एक निवेदन जरूर करूंगा, अभी जैसे त्यागी जी ने एक बात कही कि चुनाव लड़ने आपको अपने आप जाना पड़ेगा, वहाँ मेयर और या विधायक जिताने नहीं आएंगे, तो आपका आपका आकलन आपके द्वारा कराए गए काम के आधार पर होगा।
पर उनके पास पार्टी का सिंबल तो होगा।
पर काम नहीं नहीं, पार्टी का सिंबल होगा। देखो, जब तक आप धर्म की राजनीति करते हुए या धर्म और भ्रम की राजनीति करते हुए जीतते रहेंगे, हो सकता है आप सौ साल तक जीतते रहें, वो आपकी इच्छा है। लेकिन काम के नाम पर आप बिल्कुल हारेंगे। अगर जनता काम के नाम पर वोट देगी, एक भी लोग ये दोबारा चुन के आ ही नहीं सकते।
रुड़की की जनता ने इनको हराने के लिए मतदान दिया, लेकिन क्या होता कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं हम लोग, कहीं ना कहीं मैं बता रहा हूँ, कहीं ना कहीं हमारी लड़ाई में कोई कमी रह गई होगी, हमारी तैयारी में कमी रह गई होगी, वरना रुड़की की जनता ने परिवर्तन का मन बनाया था, भ्रष्टाचारियों को बाहर करने का मन बनाया था।
साहब प्रदीप बत्रा जी फिर जीत गए हैं सर। प्रदीप बत्रा जी फिर जीत के आए हैं तीसरी बार जीत के आए हैं।
और नगर, और आप आप अगर नगर निगम के चुनाव परिणाम को भी देखेंगे तो नगर निगम में भी लोगों ने भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस को नकारने का काम किया था।
कुछ काम करा होगा सर जब जनता ने जिताया होगा ना।
भारतीय जनता पार्टी तीसरे नंबर पर आई थी, तब भी ये, तभी, तब भी यही विधायक थे। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि निर्दलीय मेयर के रूप में जीतने के बाद भी गौरव गोयल जो है उसमें चले गए भारतीय जनता पार्टी में। लेकिन हम ठीक है भारतीय जनता पार्टी में गए, लेकिन पद आपके पास मेयर का है।
ठीक है।
आप भारतीय जनता पार्टी के विधायक बने लेकिन पद आपके पास विधायक का है। लेकिन मैं कहूँगा राज्य के मुख्यमंत्री से फिर ये निवेदन है कि यदि आप रुड़की के भ्रष्टाचार में लिप्त नहीं हैं तो निश्चित रूप से जांच कराकर कार्रवाई कीजिए ठोस, और नहीं तो ये नौटंकी है सिर्फ जो चल रही है, सब एक दूसरे को ईमानदार बताने के चक्कर में शहर को गला घोट रहे हैं।
ठीक है ठीक ठीक है। राजा त्यागी जी ठीक है राजा त्यागी जी। पार्षदों की गुटबाजी पर क्या आएँगे? आपके काफ़ी दोस्त भी हैं जो पार्षद गुटबाजी में हैं क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, जब हम कभी हम लोग छोटे बचपन में गली मोहल्ले में क्रिकेट खेला करते थे तो बच्चों का रूठना मनाना होता था कि मेरी बैटिंग है तेरी बॉलिंग है, नहीं मैं बैटिंग करूंगा तू बॉलिंग कर।
हम्म। हाँ।
तो नगर निगम के ये पार्षद और मेयर इस तरीके से खेल रहे हैं, और इनके कप्तान कौन है वो सारी रुड़की की जनता जानती है कि सब, सब लोग जानते हैं।
हम्म। कौन है कप्तान? बताओ। आप खुलकर बताइए ना त्यागी जी।
मैंने तो बार बार बताया कि अगर, अगर चुनाव के दौर में नगर निगम अच्छा चल सकता है तो चुनाव जीतने के बाद क्यों नहीं चलने दे रहे विधायक जी?
खुलकर बताइए आप कोई बात नहीं।
हम जरूर चल रहे हैं
चुनाव के दौर पर मतलब समझा नहीं कुछ।
जिस टाइम रुड़की में विधानसभा के चुनाव आने वाले थे, आचार संहिताएं लग गई, तो उस टाइम नगर निगम बड़ी शांत व्यवस्था में था, बहुत शांत व्यवस्था थी नगर निगम में, कुछ नहीं था करने वाला।
ठीक है। अच्छा। उस वक्त कोई हंगामा नहीं हुआ।
क्योंकि
बड़ा सवाल बड़ा सवाल।
कोरोना काल में।
उसके बाद जहां विधायक जी चुनाव जीत गए, फिर वही नगर निगम में वो गली मोहल्ले का क्रिकेट स्टार्ट हो गया।
हम्म। मतलब कप्तान आप विधायक जी को बता रहे हैं नगर निगम की जो भी राजनीति है उसका कप्तान विधायक जी।
कब देखिए बता, बताना, बताना अलग चीज़ है, मैं तो कह रहा विधायक जी कप्तान है।
ये बड़ा आरोप लगा रहे हैं आप।
देखिए आरोप, आरोप मैं थोड़ा ना लगा रहा हूँ, आरोप तो मैं तो विधायक जी से आपके माध्यम से सवाल करना चाहता हूँ।
हम्म।
रामनगर की जनता से जिन व्यापारियों को छला था, विधायक जी ने कहा था मैं चुनाव के बाद मौका दे,
पर रामनगर की जनता ने वोट दिया जिता दिया भाई जी।
वो बेचारे देखिए जब आदमी पीड़ित होता है तो उन्होंने विश्वास कर लिया एक बार फिर विधायक जी पे कि विधायक जी फिर चुनाव के बाद हमें हमारी दुकान अलर्ट करवा देंगे।
अरे विधायक जी ने काम करो कि जनता ने जिताया ना।
विधायक जी का काम मैं बताता हूँ, विधायक जी का विकास कार्य इतना विकास है,
नहीं काम किया उन्होंने, नहीं विधायक जी ने बहुत अच्छा काम किया है। उन्होंने देखिए जो काम नगर निगम नहीं कर सका वो विधायक जी ने किया। उन्होंने मात्र पचहत्तर हज़ार रुपये की दुकान को नौ नौ लाख रुपए तक में बेच दिया।
बेच दी,
उन लोगों की जेब काट ली जो बहुत तिल तिल करके छोटे छोटे व्यापार करके काम करके अपना काम।
चुनाव से पहले सब मुद्दे थे जनता ने सब फेल कर दिया ना।
देखिए चुनाव से पहले जनता ने कभी फेल नहीं किया।
जनता ने नहीं फेल करा, फेल करा है मशीन ने, जनता ने नहीं फेल करा।
नहीं मैं मैं एक चीज, हाँ नहीं एक चीज नहीं नहीं मशीन के नहीं, अभी मैं
ये लो अब लो अब फिर मशीन की बात आ गई। भाई राजा त्यागी जी खुद चुनाव लड़े हैं ये फिर अब ये मशीन पर सवाल उठाने लगे।
नहीं कोई नहीं कोई नहीं मशीन पे नहीं, चलो हम मशीन को छोड़ देते हैं।
हम्म।
मैं इनसे निवेदन करूंगा कि इसको छोड़ के हम इस मुद्दे पर बात करें कि रुड़की की जनता के किसी भी निर्णय का हम सम्मान कर रहे हैं।
हम्म।
उन्होंने कहा जो निर्णय लिया हम उसको स्वीकार करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं।
हाँ।
लेकिन हम ये कहने के ज़रूर अधिकारी हैं, हमने वोट मांगा था भ्रष्टाचार की सरकार को हटाने के लिए।
हम्म।
उन्होंने भ्रष्टाचार की सरकार को हटा, पूरे हरिद्वार में भ्रष्टाचार के खिलाफ मतदान हुआ, भाजपा की सीटें सारी हारी हैं, लेकिन हमारे यहाँ रुड़की में दिक्कत आई हमें, रुड़की में नुकसान हुआ। इसका नुकसान देखिए अब आपको भुगतना पड़ रहा है।
अब आपको तो पूरे उत्तराखंड में दिक्कत आई है सर, भारी बहु भारी बहुमत से भारतीय जनता पार्टी ने सरकार बनाई है।
अब आपको नहीं, आपको आप नहीं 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 देखिए देखिए हमारी सीमा हरिद्वार है तो हम हरिद्वार की बात करेंगे। हरिद्वार में घोटाले हुए। अभी आपने कहा कि गौरव गोयल की जांच हुई। देखिए मैं दो उदाहरण दूंगा कि वॉइस रिकॉर्डिंग की जांच हुई, वो पकड़ी गई। मैं कह रहा हूँ कि फर्जी डिग्री की भी जांच हुई थी, जो लॉ डिग्री इन्होंने ली थी उसकी भी जांच, ये हमारे शहर के विधायक की फर्जी डिग्री की जांच हुई, केस आज तक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में पेंडिंग है, वो उस पर कोई आगे कार्रवाई नहीं हो रही है।
किन की? किन की?
वीरचंद सिंह गढ़वाली योजना में झूठे कागजात पेश करके लोन ले लिया गया, उसकी कोई जांच नहीं हुई। उसके अलावा मैं कह रहा हूँ कि मैं तो कह रहा हूँ जांच तो करे कोई आदमी आके, बोलने के लिए हम तैयार हैं, डॉक्यूमेंट देने के लिए तैयार हैं। यदि सौ से एक कम भी सौ सौ से नहीं नहीं
साहब आप अपोजिशन में हैं, आप पीसी करें, प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, आप धरने करें, आप स्वतंत्र हैं यार।
हम तो हमेशा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, प्रेस में रहते हैं, आप लोग हमारी आवाज़ को उठाते भी हैं, इसीलिए हम लोग आज आज भी उस आंदोलन में जो भ्रष्टाचार के खिलाफ है उसको लगातार बढ़ा रहे हैं। सभी प्रेस के साथियों ने हमें हमेशा मदद की है। लेकिन बात बताइए ना, जांच करने का काम और कार्रवाई करने का काम अगर राज्य के शासन का है तो उनको करना चाहिए। और सबसे बड़ी कार्रवाई भारतीय जनता पार्टी को करनी चाहिए। आप ये बताइए, इतना बड़ा नाटक यहाँ पर हुआ, क्या भारतीय जनता पार्टी कोई अध्यक्ष, कोई महामंत्री, कोई प्रदेश के अध्यक्ष, कोई प्रदेश के पदाधिकारी, ये सब लोग हैं भी अथवा नहीं हैं? या सिर्फ ये बंधक बनाए गए हैं कि जब इनको भौंकना होगा तो केवल कांग्रेस के खिलाफ भौंकने का काम करेंगे, लेकिन अगर भ्रष्टाचार अगर भाजपा के खिलाफ होगा तो एक शब्द निकलेगा इनके मुंह से। मैंने इस शब्द का इस्तेमाल इसलिए किया क्योंकि बेशर्मी आगे हुई हो गई है कि भ्रष्टाचार किस पार्टी का, भ्रष्टाचार उस पार्टी का है, कांग्रेस के खिलाफ कुछ बोलना है तो तुरंत बंधक है।
ये ये बात इनकी, मैं इनकी इस बात से सहमत हूँ, क्योंकि पिछले ढाई साल से नगर निगम में पार्षद खिलाफ वर्सेस मेयर, मेयर वर्सेस पार्षद, ये चल रहा है। यार देखिए संगठन कहाँ है भाजपा का, क्यों नहीं ध्यान देता इस चीज़ पर?
देखिए, संगठन कहाँ है भाजपा का?
हम्म।
वो संगठन घर बैठ के तमाशा देख रहा है।
हम्म।
इन्होंने एक टीम, जो मैं फिर कह रहा टीम दे दी, वो गली मोहल्ले की टीम है खेलने के लिए, वो बैट बॉल खेल रही है।
हम्म। हम्म। हाँ।
दर्शक के तौर पे वो भारतीय जनता पार्टी का जो संगठन है वो घर से ऑपरेट कर रहा है, क्योंकि कप्तान साहब विधायक हैं।
कौन कर रहा है?
पूरा इनका जो संगठन है भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता ना पार्टी क्या है कि इन्हें भारतीय झुट्टा पार्टी कहना पड़ेगा, क्योंकि जो रुड़की का विकास कार्य है, मैं अभी आपको मोटा मोटा विकास कार्य गिनवा देता हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
शहर में अभी डिवाइडर लगाए गए थे रुड़की के अंदर, वो कहाँ है डिवाइडर?
हम्म। हम्म।
जिनसे आए रोज दिन एक्सीडेंट हुए।
हम्म।
नीलम टॉकीज है सिविल लाइन में, आप उसके पास एक बिल्डिंग तैयार हो रही है, मैं फिर बताऊं कि वो बिल्डिंग, वो बिल्डिंग किस, वो बिल्डिंग किसकी है और रुड़की की जनता ने देखा, हम लोगों ने संघर्ष करके उसे सीज करवाया था।
हम्म। बताइए, आप जनता को बताइए, खुल के बताइए, कोई बात नहीं।
उस बिल्डिंग के बाहर नीलम टॉकीज से लेके सेंटर पॉइंट की दिशा में जब हम लोग चलते हैं तो वहाँ वो डिवाइडर लग रहे थे, आज वो डिवाइडर वहाँ से गायब हो गए।
हम्म।
तो ये पैसा किसका था?
हम्म।
मैं बार बार यही बात कहता हूँ ना कि ये पैसा किसका है, ये पैसा हम लोगों के दिए हुए टैक्स का है।
बीटीगंज में, बीटीगंज में बीटीगंज में सड़क चोरी हुई, सड़क चोरी होने का पीडब्ल्यूडी के अधिकारियों ने मुकदमा दर्ज कराया गंगनहर थाने में।
आज गंगनहर थाने का मुझे जानकारी नहीं कि ऐसा क्या कारण है कि उस पर वो जांच भी नहीं कर पा रहे, जबकि उसकी वीडियो फुटेज तमाम फेसबुक चैनलों पर और अनेक चैनलों पर मौजूद है कि कौन आदमी उसको लेकर गया। वो सड़क उखाड़ के गली नंबर छः रामनगर में सड़क उखाड़ गायब कर दी गई। फुटपाथों पर से टाइल चोरी हो रही है। मुझे पहले तो भ्रष्टाचार ही होता था कि आप 20 परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट कमीशन ले रहे हैं, चलो हम लोग आलोचना करते हैं।
नगर निगम में भी तो यही शिकायत है, वहाँ कमीशन चल रहा है सर।
सर, बिना नगर निगम की एनओसी के संभव ही नहीं है। आप बताइए ना, शहर के अंदर एक निर्माण भी करना होगा तो नगर निगम से एनओसी लगेगी। नगर निगम में खाली मेयर नहीं बैठे, नगर निगम तो पूरा नगर निगम है। आप बिना नगर निगम की अनुमति के सड़क को कैसे उखाड़ सकते हैं? और वो सड़क चोरी करके वहाँ की टाइलें दूसरी सड़क में इस्तेमाल कर ली, दूसरी टाइलें तीसरे में इस्तेमाल कर ली। अब तो ये कमीशन जो 40 परसेंट तक का आरोप लगता था, अब तो ये 100 परसेंट हो गया। क्या आज विधायक जी एक जगह सड़क बनाएंगे, छः महीने बाद उस पूरी सड़क को उखाड़ के ले जाएंगे। आप वो जनता का पैसा बर्बाद। जनता अपने इंतजार कर रही है कि हमारे कब जल भराव इस शहर की सबसे बड़ी समस्या बन चुकी है। ऐसा कोई घर नहीं है जो जल भराव से पीड़ित ना हो। आप सड़क पर निर्माण की हालत देखेंगे तो जो निर्माण को, जो सड़क निर्माण काम होने चाहिए जिस क्वालिटी के, मुख्य मुख्य चार पांच सड़कें जो सिविल लाइंस की ज़्यादातर देखी जाएंगी वो तो चमचमाती दिखाई देंगी। लेकिन आज शहर के अंदर की हालत ये है कि आपके टू व्हीलर्स के, फोर व्हीलर्स के शॉकर ख़राब हो चुके हैं, लेकिन आप कहीं छोटा सा गड्ढा, कहीं बड़ा गड्ढा।
बजट आएंगे सैनी जी, बनना आएंगे अभी, अभी तो नई नई सरकार बनी है, अभी दो महीने हुए हैं।
बजट आएंगे तो ऐसे बजट का जब, हाँ, जब भी बजट आएगा तो बजट का बंटाधार ही होगा, यह मेरा आरोप है।
चलिए, बहुत समय हो गया है बहस करते करते, अगर बहस करें तो लगभग पूरा दिन लग जाए, एक हफ्ता लग जाए, ये बहस खत्म नहीं होगी। लेकिन कुल मिलाकर क्या होता है कि भ्रष्टाचार टोटल पूरी भारतीय जनता पार्टी को लपेटे में ले लेते हैं विपक्ष के लोग। अब आगे क्या होता है, क्या कार्रवाई होती है, पल पल की अपडेट हम Roorkee Hub आपको देता रहता है।
नहीं नहीं, एक छो, एक छोटी सी और बात, विपक्ष ने नहीं लिया इन्हें, इन्होंने भ्रष्टाचार इतना बढ़ा दिया है कि ये एक दूसरे को खुद ले रहे हैं।
जी। जी।
हमने नहीं लिया, हम तो इनके भ्रष्टाचार जो ये लोग कर रहे हैं, हम तो आप लोगों के माध्यम से जनता को अवगत करा रहे हैं।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, विपक्ष ने जो है सभी को लपेटे में ले लिया है, चाहे विधायक हो, चाहे मेयर हो, चाहे पार्षद हो। बता रहे हैं कि एक दूसरे के गुट बने हुए हैं, पार्षदों के अलग गुट बने हैं, मेयर के अलग गुट बने हैं, लेकिन जनता सब देख रही है। जनता क्या चाहती है आप हमें कमेंट में जरूर बताएं और अगली अपडेट के लिए Roorkee Hub देखते रहे। धन्यवाद।